इस वीडियो में हम ये क्वेश्चन हल करेंगे। 18 भाग तीन ब्रैकेट तीन प्लस तीन, इसके बराबर क्या होगा? तो देखिए नियम ये होता है कि जब भी आपको कोई भी मान लो sarlikaran करना होता है किन्हीं भी संख्याओं का, तो उसके लिए सबसे पहले आपको ब्रैकेट को हल करना होता है। सबसे पहले कौन ब्रैकेट को हल करना होता है। ब्रैकेट में भी कई रूल होते हैं, जैसे एक तो ये वाला ब्रैकेट होता है आपका रेखा बंधनी पहले नंबर पर, सेकंड नंबर पर आपको इस टाइप का ब्रैकेट दिखाई दे उसको हल करना है, फिर तीसरे नंबर पर इस टाइप वाला जो ब्रैकेट होता है मझला कोष्टक, और चौथे नंबर पर आपको ये वाला ब्रैकेट। अगर किसी क्वेश्चन में ब्रैकेट नजर आए तो इनका क्रम होता है, एक नंबर इसका रहेगा, दो नंबर इसका रहेगा, तीन नंबर इसका रहेगा, चार नंबर इसका रहेगा। और बाद में चिन्ह की बात करें तो चिन्हों में जो नंबर पड़ता है वो सबसे पहले भाग का होता है, बाद में गुणा का होता है, उसके बाद में प्लस और या माइनस। इन दोनों को अपन कैसे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो पहला नंबर हमेशा ब्रैकेट का ही रहेगा, किसी भी तरह का क्वेश्चन आप सोल्व कर रहे हो तो। तो यहाँ पर देखिए कि ब्रैकेट में ये है, ये वाला ब्रैकेट में दिखाई दे रहा है तो यही हल होगा इसमें सबसे पहले, चाहे ब्रैकेट के अंदर भाग हो, गुणा हो, प्लस हो, माइनस हो, इससे कोई मतलब नहीं है। मतलब हमेशा किससे होगा, ब्रैकेट से। ये माइनस नहीं है, इसको अपन कहेंगे रेखा बंधनी। ये कोई जो संख्याएं होती है उनके ऊपर लगता है, लेकिन इस क्वेश्चन में है नहीं। इस टाइप से जैसे मान लो कभी कभार कोई क्वेश्चन आ जाए और वहां पर होता है चार माइनस तीन प्लस छह और इनके ऊपर लग जाए ऐसे, तो इसका मतलब अब आपको सबसे पहले तीन और इसको छह को ही हल करना पड़ेगा यहाँ पर, बाकी को आप यहाँ पर हल नहीं कर सकते। ये जो दिखाई दे रहा है ना, इसको पहले आपको सोल्व करना पड़ेगा। ये होती है रेखा बंधनी इस तरह से, लेकिन इसमें तो है नहीं, तो तीन और तीन ही हल होगा। तो देखो अट्ठारह का तो अट्ठारह आएगा, बाकी जगह भाग ही रहेगा, तीन की जगह तीन ही रहेगा। यहाँ पर जो साइन होता है ना ब्रैकेट के साथ, तो वहां पर हमेशा मल्टीप्लाई का साइन होता है, और तीन में तीन जुड़ करके कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। अब ब्रैकेट नहीं बचा ना, ब्रैकेट नहीं बचा तो ब्रैकेट की कहानी तो यहाँ पर खत्म हो गई। अब बारी किसकी आई, चिन्हों की। चिन्हों में कौन है, गुणा भाग, इनमें से प्लस माइनस। तो पहला नंबर किसका पड़ेगा, भाग का। तो भाग तो यहाँ रह गया, भाग इनके बीच में रह गया, इन दोनों के बीच में रह गया ना। तो अब पहले ये भाग होगा, यानी पहले ये भाग होगा, कौन भाग लगाएगा, तीन है ना, वो अट्ठारह में भाग लगाएगा, तो कितनी बार भाग लगाएगा, छह बार, तीन छह गए अट्ठारह, तो ये तो काम छह गया। बाद में कौन है, मल्टीप्लाई का साइन है, और ये छह का छह। अब इन दोनों के बीच में सिर्फ और सिर्फ मल्टीप्लाई का साइन रह गया, तो छह को छह से आप मल्टीप्लाई करेंगे ना, तो यहाँ पर ये कितने आ जाएंगे, छत्तीस आ जाएंगे। तो इसका जो आंसर है ना वो छत्तीस बन जाएगा। एक क्वेश्चन और देखिए, यहाँ पर एक क्वेश्चन और है कि चार डिवाइड है दो bracket one plus one minus four equal to क्या होगा। तो यहाँ भी उसी नियम के अकॉर्डिंग सबसे पहले ब्रैकेट को सोल्व करेंगे अपन।
तो देखो चार की जगह चार रहेगा, भाग का भाग रहेगा, दो का दो रहेगा, यहाँ पर साइन वो मल्टीप्लाई कर एक में एक जोड़ देंगे तो कितने बन जाएंगे दो, और वो माइनस का चार वो है ही है। यानी सबसे पहले आपको ब्रैकेट को ही हल करना था, जो कि हमने हल कर दिया। इसके बाद में किसको हल करना है, जिनके बीच में भाग का चिन्ह होगा। देखो इन दोनों के बीच में भाग का चिन्ह है ना, तो इन्हीं को आप हल करेंगे, बाकी को यहाँ पर हल नहीं करेंगे। तो दो का भाग आप चार में लगाएंगे तो कितने आ जाएंगे, दो दूनी चार, फिर रह गया गुणा दो का दो और माइनस का चार। अब किसको हल करेंगे अपन, इन दोनों के बीच में गुणा, क्योंकि नंबर एक भाग का था, नंबर दो गुणा का था ना, तो भाग तो कंप्लीट हो चुका। अब बारी किसकी है, गुणा वाले चिन्ह की, तो इनको अपन हल करेंगे पहले इन दोनों को। तो दो को दो से आप गुणा कर लेंगे तो दो दूनी कितने हो जाएंगे चार, और वो आ गया माइनस का चार। अब इन दोनों को हल करेंगे तो चार प्लस का चार माइनस का दोनों घट जाएंगे, घट जाएंगे तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यदि आपको ये sarlikaran करना समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना।